सब भक्त मेरे साथ मिलकर बोलिए, माँ कुष्मांडा की जय। आज चौथा नवरात्र है। आपने आज पूरे विधि विधान से पूजा कर ली ना? मैंने आपको कल ही जानकारी दे दी थी। अब मैं आपको कल की जानकारी दूंगी। आज माँ के पांचवें स्वरूप माँ स्कंद माता की बात करेंगे। आज इन्हें प्रसन्न करना बहुत बहुत ज़रूरी है। आज माँ स्कंद माता के वो उपाय जानेंगे जिनसे हर संकट का नाश होता है। शादी कराने वाले, संतान दिलाने वाले और कारोबार को बढ़ाने वाले माता के उपाय होंगे। साथ ही साथ आपको नवरात्र में मोर पंख वाले उपाय भी बताए जाएंगे। नवरात्र में आपको कष्टों को दूर करने वाली बात भी बताई जाएगी। आज आपको केले से सुंदर बनने वाली जानकारी भी दूंगी। आज मैं आपको माँ दुर्गा के पांचवें रूप के बारे में बताऊंगी, लेकिन शो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको आज का पहला महा उपाय बताती हूँ। क्या कॉन्फिडेंस की कमी है आप में? तो सिल्वर पहने, चांदी पहने, मंगलवार को मीठा प्रसाद बांटें और मीठे के साथ साथ थोड़ा नमकीन भी बांटें। 43 डेज तक क्रोज और डॉग्स को आप कुछ मीठा खिलाएं। डॉग को ज़्यादा मीठा नहीं खिलाएं, तबीयत खराब हो जाती है, इचिंग होती है, पर क्रोज को मीठा खिलाएं। आप ऐसा करने पर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने लगेगा। चलिए आज मैं आपको मां स्कंद माता को प्रसन्न करने का तरीका बताती हूँ। पूरे विधि विधान से मां स्कंद माता की साधना करते हैं तो आपको मोक्ष का मार्ग अपने आप मिल जाता है। बेसिकली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। आइए अब आपको इस साधना के बारे में बताती हूँ। इनकी उपासना करने से साधक को अलौकिक तेज यानी कि एक ऑरा, एक स्ट्रेंथ, एक पावर मिलती है। जो भी माता के भक्त माँ की उपासना कर रहे हैं उनके लिए दुर्गा पूजा का पांचवा दिन बहुत ही खास है। पूजा के लिए कुश या फिर कंबल के पवित्र आसन पर बैठकर पूजा करें। आपने अब तक के चार दिनों में जो किया वैसे ही सारी पूजा करें और फिर माँ स्कंद माता के पूजा के लिए ये मंत्र पढ़े। मंत्र बता रही हूँ, नोट कीजिए। सिंहासन गता नित्यम पद्माश्रित कर द्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्वनी। आप पंचोपचार विधि से देवी स्कंद माता की पूजा करें। स्कंद माता को कमल का फूल बेहद पसंद है, इसीलिए इनकी पूजा में आप कमल का फूल ज़रूर रखें। चाहे तो आप इन्हें कमल के फूल की माला भी पहना सकती हैं। इसके अलावा आप माँ को चंपा का फूल भी पूजा में ज़रूर चढ़ाएं। स्कंद माता का बीजमंत्र नोट कर लीजिए। आपको कल ही इनकी एक माला का जाप भी करना है। ओम देवी स्कंद माताए नमः। माँ स्कंद माता की पूजा में अलसी का भी बहुत महत्व है। इन्हें आप अलसी का भोग ज़रूर लगाएं। इसके अलावा आप केले का भोग लगाना नहीं भूलिएगा। नवरात्र के पांचवें दिन केले का भी बहुत महत्व है।
अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, आपके घर संतान नहीं है, बिजनेस ठप पड़ा है या विदेश यात्रा पर जाना चाहते हैं, तो माता के नवरात्रों से अच्छे दिन क्या हो सकते हैं? किसी भी उपाय को करने के लिए ये सबसे शुभ दिन है। तो चलिए अब आपके वो सारे उपाय बताती हूँ जिनसे आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अगर शादी नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है? 36 लौंग और 6 कपूर के टुकड़े लें, इसमें हल्दी और चावल मिलाकर माँ दुर्गा को आहुति दें। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में बच्चे की किलकारियां गूंजें तो आप लौंग और कपूर में अनार के दाने मिलाकर माँ दुर्गा को आहुति दें, जरूर लाभ होगा। आपके घर में जल्द खुशखबरी आएगी। अगर आपका कारोबार ठीक से नहीं चल रहा है तो लौंग और कपूर में अमलताश के फूल मिलाएं। अगर अमलताश नहीं है तो कोई भी पीला फूल मिलाएं, माँ दुर्गा को आहुति दें, आपके बिजनेस में खूब बेनिफिट होगा। जिन लोगों की विदेश यात्रा में मुश्किल आ रही है वो मूली के टुकड़ों को हवन सामग्री में मिला लें, हवन करें, विदेश यात्रा का योग बनेगा। शो में आगे बढ़े उससे पहले नवरात्र का दूसरा महा उपाय भी जान लीजिए। क्या आप शकुन से बचना चाहते हैं? जब भी मौका मिले मंदिर में नारियल जरूर चढ़ाएं या अपने सिर से 7 बार उतार कर किसी नदी में छोड़, नदी के पास छोड़ दें, नदी को पोल्यूट ना करें। इससे आपकी कोई भी नेगेटिव एनर्जी होगी वो वहीं छूट जाएगी और नारियल किसी के काम भी आ जाएगा। या आप एक काम और कर सकते हैं, आपके अगर बनते काम बिगड़ते हैं तब भी आप ये काम कर सकते हैं, सब ठीक हो जाएगा। माँ स्कंद माता कार्तिकेय की माँ के रूप में भी पूजी जाती हैं। कार्तिकेय शिव पार्वती के बड़े पुत्र हैं। कार्तिकेय की सवारी मोर है जो अहंकार और बुरी इच्छाओं का विनाश करती है। इसीलिए नवरात्र के इस खास अवसर पर आपको मोरपंख से जुड़े कुछ खास मंत्र और वास्तु टिप्स देना जरूरी है, ये आपके बहुत काम आएंगे। घर के दक्षिण पूर्व यानी कि साउथ ईस्ट में मोरपंख लगाने से रुपए पैसे में बढ़ोतरी होती है, कष्ट कटते हैं। घर की एंट्री ठीक करने का उपाय क्या है? दरवाजे पर 3 मोरपंख लगाएं। पहले इसे मंत्र से अभिमंत्रित कर लें। मंत्र है ओम द्वारपालाय नमः जागराय स्थापाय स्वाहा। फिर इन पंखों के नीचे गणपति जी की छोटी सी प्रतिमा भी लगाएं। पूजा स्थान का भी उपाय है। घर का पूजा स्थान वास्तु के अगर हिसाब से नहीं है तो एक छोटा सा उपाय करके ठीक कीजिए। पूजा स्थान पर कुमकुम का आपको तिलक लगाना है। ओम कूर्म पुरुषाय नमः जागराय स्थापाय स्वाहा मंत्र से मोर पंखों को अभिमंत्रित करें, यानी कि हाथ में लेकर जाप करें। इन मोर पंखों को फिर पूजा स्थान में सजाएं। किचन का भी उपाय है, 2-4 मोर पंख लगाएं, भोजन बनाने वाले स्थान से दूरी पर लगाएं। इन पंखों के नीचे मौली को बांध दें। इन पंखों को ओम अन्नपूर्णाय नमः जागराय स्थापाय स्वाहा मंत्र से अभिमंत्रित करके लगाएं।
काल सर्प दोष का भी उपाय है। लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आती हैं तो आपको अपने सिरहाने मोर पंख रखना चाहिए। इससे, इसके साथ साथ बेडरूम में वेस्ट की दीवार पर 11 मोर पंख का पंखा बनाकर यूं लगाएं। बाधाएं कहाँ चली जाएंगी पता ही नहीं चलेगा। राहु का भी उपाय मोरपंख से है। राहु का दोष दूर करने के लिए मोरपंख घर की पूर्वी या उत्तर पश्चिमी नॉर्थ वेस्ट की दिशा में लगाएं। इससे घर में सांप, बिच्छू आदि विषैले जीव नहीं आते। बच्चों में अगर शरारतें करने की आदत है, बच्चे जिद्दी हो गए हैं, तो उन्हें मोरपंख से हवा करें, बच्चे आपके डिसिप्लिन में चलने लगेंगे। शत्रु नाश के लिए, मतलब शत्रुता नाश के लिए, शत्रु को कुछ नहीं होगा, ये कड़वाहट हटाने के लिए, इनकी गड़बड़ियों को खत्म करने के लिए हनुमान जी के माथे से सिंदूर लेकर मोरपंख पर शत्रु का नाम लिखें। ये काम मंगलवार या शनिवार रात को करें। इस मोरपंख को घर के पूजा स्थान में रख दें। सुबह इसे बहते पानी के पास छोड़ दें। आपकी एनिमिटी, शत्रुता खत्म हो जाएगी। ध्यान रहे, मोरपंख से जुड़े सभी उपायों में नेचुरल तरीके से मिले मोरपंखों को ही इस्तेमाल करें। मोर को नुकसान कभी ना पहुंचाएं। ये कानूनी तौर से भी सही नहीं है और इस तरीके से भगवान भी प्रसन्न नहीं होते। अब मैं आपको मां स्कंद माता के यंत्र के बारे में बताती हूँ। ये यंत्र खास तौर से प्रेग्नेंट महिलाओं की मदद करेगा। प्रेगनेंसी में अपनी रक्षा करने के लिए इस यंत्र का उपयोग करें। इसे भोजपत्र पर किसी भी पेन से बनाइए। देवदत्त की जगह जिस स्त्री ने, मतलब जो फीमेल प्रेग्नेंट है, उनका नाम लिखिए। फिर आपको इस यंत्र को फोल्ड करके बांध के ताबीज़, लॉकेट या सिंपल बॉडी पर भी प्लास्टिक में बांधकर लगा सकते हैं। किसी भी धागे में पहना दीजिए फीमेल को, बाजू में भी पहना दीजिए, लेकिन डॉक्टर को दिखाना कतई ना भूलें। आप डॉक्टर को दिखाने के साथ-साथ ये उपाय कर सकते हैं। नवरात्र का तीसरा महा उपाय बताने का वक्त आ गया है। क्या आपका बच्चा पढ़ाई में फोकस नहीं है? बच्चों को पढ़ने के कमरे में बोलिए कि अपने पीछे की दीवार पर सफ़ेद पेंट रखें और उनकी टेबल भी या तो सफ़ेद कपड़े से ढकी हुई हो या फिर उसमें शीशा और नीचे वाइट पेपर लगा दीजिए। इससे इनकी मेंटल क्लैरिटी बढ़ती है। मैंने भगवान कार्तिकेय का नाम लिया जो महादेव के संतान हैं और इन पर स्कंद माता की कृपा है। दक्षिण भारत में कार्तिकेय की बहुत मान्यता है। वहाँ कार्तिकेय को मुरुगन के नाम से जाना जाता है। भगवान कार्तिकेय शक्ति के, स्ट्रेंथ के, ताकत के, ऊर्जा के प्रतीक माने जाते हैं। कोर्ट कचहरी, जमीन, पैसे से जुड़ी समस्या है तो भगवान कार्तिकेय की आराधना कीजिए, आपको लाभ जरूर मिलेगा। तो आपको भगवान कार्तिकेय के कुछ मंत्र बता देती हूँ जिससे आपको लाभ होगा।
किसी भी काम में सफलता प्राप्ति के लिए भगवान कार्तिकेय की इन मंत्रों द्वारा आराधना करनी चाहिए। आर मुखा ओम मुरुगा, वेल वेल मुरुगा मुरुगा, वा वा मुरुगा मुरुगा, वादी वेल अजगा मुरुगा, अदियार एलिया मुरुगा, अजगा मुरुगा, वारुवाई, वादी वेलधुने वारुवाई। इसका जाप करने से दुख और कष्टों का नाश होता है। दुखों का नाश करने के लिए भगवान कार्तिकेय का एक और मंत्र है, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महासेन्या धीमहि तन्नो स्कंदा प्रचोदयात्। अब मैं आपको भले ही पांचवें स्वरूप मां स्कंद माता की तैयारी एडवांस में करा रही हूँ, लेकिन आज मां कुष्मांडा का दिन है, तो चलिए आपको मां कुष्मांडा के दर्शन करवा देते हैं।
उत्तर प्रदेश के कानपुर से करीब 45 किलोमीटर दूर घाटमपुर कस्बे में मां दुर्गा के चौथे स्वरूप मां कूष्मांडा देवी का मंदिर स्थित है। यहां पर मां की लेटी हुई एक प्रतिमा है जो कि एक पिंडी के रूप में है। पूरी दुनिया में शायद ही ये एक ऐसा मंदिर होगा जहां देवी मां कूष्मांडा की प्रतिमा न तो खड़ी मुद्रा में है और न बैठी मुद्रा में, बल्कि यहां मां कूष्मांडा की विलक्षण प्रतिमा जमीन पर लेटी हुई अवस्था में है।
घाटम देव नाम के यहाँ एक राजा थे, उनके यहाँ एक चरवाहा था जिनका नाम था कुड़हा। उसकी गाय प्रतिदिन वो चराने के लिए गाय लाता था, उसकी प्रतिदिन गाय यहाँ पे झाड़ी थी, झाड़ी के में रोज प्रतिदिन दूध डाल जाती थी। एक बार उसने अपने राजा घाटम देव से बताया कि मेरी गाय रोज प्रतिदिन एक स्थान पर दूध डालती है। तो राजा ने अपने कारिंदों को लेकर के यहाँ जब खुदाई कराई तो ये मूर्ति निकली थी माँ कुष्मांडा देवी की। तब से नाम इसका पहले कुड़हा देवी भी कहते हैं, इनका नाम कुष्मांडा देवी। दुर्गा सरस्वती के माध्यम से प्रथम शैलपुत्री, द्वितीयम ब्रह्मचारिणी, तृतीयम चंद्रघंटा, चतुर्थ कुष्मांडित, ये चौथा स्थान है समस्त भारतवर्ष का एक ही मात्र मंदिर कानपुर नगर के घाटमपुर तहसील में स्थित है।
इस मंदिर के पास ही एक तालाब बना हुआ है जो कभी भी नहीं सूखता। माना जाता है कि मां कूष्मांडा भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी करती हैं और यही वजह है कि यहाँ बड़ी संख्या में भक्त दूर-दूर से मां कूष्मांडा के दर्शन को आते हैं। यूं तो पूरे साल यहाँ भक्तों का मेला लगा रहता है, लेकिन नवरात्र में यहाँ का नजारा कुछ खास हो जाता है। लोग यहाँ अपनी मन्नतों को पूरा कराने के लिए उमड़ पड़ते हैं।
भगवान ने जो मांगा सब कुछ दिया है।
मैं कम से कम दस साल से आ रहा हूँ यहाँ पे। जो मांगा है लोगों को पूरा हो जाता है यहाँ पे। काफ़ी साल से मैं आ रहा हूँ यहाँ। मेरी मम्मी का मम्मी भी आती रही हैं।
ये मंदिर अपने आप में अनोखा है। कहा जाता है कि जिस शख्स की आंखों की रोशनी चली गई हो या कम हो गई हो, उसकी आंखों में मां का जल डालने से आंखों की रोशनी वापस आ जाती है।
कि जिन भी भक्तों के आंखें खराब हो गई हैं, अगर मैया की नीर उन्होंने लगाई है तो माता ने उनको जो है आंखें प्रदान की हैं। और किसी भी भाव को लेकर के अगर माता रानी किस स्थान पे आए हैं तो उनकी पूर्ति अवश्य हुई है, ये बिल्कुल निश्चित धारणा है। मैया के दरबार में जिसने भी हाजिरी लगाई है, जिस भी भाव से लगाई है, तो माता रानी ने उसकी जो है उस भाव को पूरा किया है।
नवरात्र चल रहे हैं तो मैं आपको लगातार नवरात्र के महा उपाय बताती हूँ, तो फिर चलिए आपको आज का चौथा महा उपाय बता देती हूँ। क्या दुश्मनी को दोस्ती में बदलना चाहते हैं? दुश्मनों के मन से कड़वाहट हटाने के लिए या फिर उनकी गड़बड़ियों को खत्म करने के लिए हनुमान जी के माथे से सिंदूर लेकर मोर पंख पर शत्रु का नाम लिख दें। ये काम मंगलवार या शनिवार की रात को करें। अब इस मोर पंख को घर के मंदिर में रख दें। सुबह इसे बहते पानी के पास छोड़ दें, नदी को पोल्यूट ना करें, दुश्मनी खत्म हो जाएगी। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं मां स्कंद माता की और मैंने आपसे बात करी केले के भोग की। आपको पता है अपने घर में नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में अगर मंदिर है तो बहुत अच्छा, मंदिर नहीं भी है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में केले के पेड़ का, जिसमें केले अच्छे से उग गए हों, पीले पीले केले का झुंड हो, नॉर्थ ईस्ट में वो लगाने से फैमिली में यूनिटी बढ़ती है, फैमिली में प्यार बढ़ता है। अगर आपके फैमिली में कोई इधर बैठता है, कोई उधर बैठता है, यूनिटी नहीं है, और स्पेशली जॉइंट फैमिली में अगर ये दिक्कत है तो नॉर्थ ईस्ट में केले के पेड़ का चित्र लगा सकते हैं। फेसबुक पे हमारी व्यूअर सीमा राठौड़ घर से नेगेटिविटी दूर करने के उपाय जानना चाहती हैं। नवरात्र से अच्छा मौका सीमा जी आपको मिलेगा नहीं। नवरात्र के दौरान अपने घर में गूगल की धुनी शाम के समय और सनराइज के समय ज़रूर करें, वरना फिर अगर आप 43 डेज तक अपने घर में अग्निहोत्र कर सकते हैं। ये बेसिकली आपको गूगल पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये करने से घर में दूर दूर तक नेगेटिविटी का नाश होता है। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग कल घर के मंदिर को साफ सुथरा रखें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। वृषभ राशि के लोग कल गाय की सेवा करें, खाना खिलाएं। किस्मत साथ दे रही है 69%। मिथुन राशि के लोग शाम को पार्क में टहलें। भाग्य साथ दे रहा है 60%। कर्क राशि के लोग गाय को रोटी खिलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 67%। सिंह राशि के लोग लाल चीज का दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। कन्या राशि के लोग गायत्री मंत्र का पाठ करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 73%। तुला राशि के लोग शिवजी की पूजा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 70%। वृश्चिक राशि के लोग अंकुरित अनाज खाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 62%।
धनु राशि के लोग, गरीबों को दूध दान में दीजिए। लक साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। मकर राशि के लोग, आप लोग कल माँ दुर्गा की आराधना करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 80 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, गणेश जी की पूजा करें। किस्मत साथ दे रही है 72 परसेंट। मीन राशि के लोग, दुर्गा सप्तशती का कल पाठ करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 77 परसेंट। अब नवरात्र का पांचवा महा उपाय क्या है ये जान लेते हैं। क्या घर में जहरीले जानवरों से डर महसूस होता है? देखिए, अगर आपके घर में छिपकली, कॉकरोच, चूहे, सांप, बिच्छू अचानक से आने लगे तो ये अच्छे संकेत नहीं हैं। घर में जहरीले जीव का आना आपके घर में कई तरह के अपशकुन लेकर आता है। वैसे तो ये राहु दोष के कारण भी होता है। राहु का दोष दूर करने के लिए मोर पंख पर ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट, ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में आप नॉर्थ वेस्ट में भी कर सकते हैं, साउथ वेस्ट में भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा किसी भी जानवर को मारना नहीं चाहिए। आप उन्हें घर से बाहर कर दीजिए, अपनी सुरक्षा कीजिए, लेकिन मारने से बचें। देखिए, अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, मनचाहा पति चाहिए, तो आपको कल माँ कात्यायनी के बारे में बताऊंगी, कैसे इनकी पूजा अर्चना करने पर आपकी मनचाही चीज़ें पूरी होंगी। लेकिन ये कल बात करेंगे। अभी आप मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए और जो स्कंद माता की सारी जानकारी दी है प्लीज़ इसे कल कीजिएगा। जय माता दी।